हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आपने यूट्यूब पर काफ़ी सारी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिनमें आपको बताया गया है कि आप अपनी वीडियो को अपलोड करने के छः घंटे बाद ये ट्रिक लगा दें और आपकी वीडियो पे भर भर के व्यूज़ आने लग जाएंगे, या फिर अपनी वीडियो को अपलोड करने के बारह से चौदह घंटे बाद आप इस ट्रिक का यूज़ करें और आपकी वीडियो तुरंत ही वायरल हो जाएगी, आपकी वीडियो पे व्यूज़ की बारिश हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी वीडियोज़ की पूरी सच्चाई के बारे में बताने वाला हूँ और साथ में आपको ये भी बताने वाला हूँ कि वीडियो को अपलोड करने के चौबीस घंटे बाद आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे सच में आपके वीडियो वायरल होने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अब वीडियो को शुरू करने से पहले लास्ट वीडियो के विनर को जान लेते हैं। तो मेरी लास्ट वीडियो पे जिसका सबसे पहला कमेंट आया था उसका चैनल आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा, तो प्लीज़ जाके इनके चैनल को सपोर्ट करें और इनके चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मिल जाएगा, वहाँ से जाके भी इनके चैनल को ज़रूर चेकआउट करें। और आप भी अगर विनर बनना चाहते हैं तो आपको एक सिंपल सा काम करना है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को पूरा देख के लाइक करना है और नीचे एक प्यारा सा कमेंट करना है। और जिसका भी पहला कमेंट होगा उसको मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसके चैनल को प्रमोट करूंगा। तो आप वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि YouTube पर ऐसी कोई भी ट्रिक नहीं होती जिससे आपकी वीडियो तुरंत वायरल हो जाए। तो आपके माइंड में अब एक क्वेश्चन एकदम से उठता होगा कि क्या वो सब यूट्यूबर्स जिन्होंने ऐसी वीडियो बनाई है कि दस घंटे बाद, आठ घंटे बाद ये ट्रिक लगा दो वीडियो वायरल हो जाएगी, क्या वो सब गलत बता रहे हैं? तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो अपने एक्सपीरियंस को आपके साथ शेयर कर रहे हैं। उन्होंने ऐसा एक्सपीरियंस, ऐसा एक्सपेरिमेंट अपनी वीडियो के अंदर किया और उनको अच्छे रिजल्ट देखने को मिले, वही वो आपके साथ शेयर करते हैं। तो आपको उनके एक्सपीरियंस को ज़रूर सुनना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि उनका कोई एक्सपीरियंस से आपकी वीडियो वायरल हो जाए, आपकी वीडियो में व्यूज़ आ जाएं। अब मैं आपको बताता हूं कि आपकी यूट्यूब वीडियो को वायरल करने के लिए, उस पर ज़्यादा व्यूज़ लाने के लिए दो चीज़ें मेन रोल प्ले करती हैं, मतलब दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एक तो होता है आपकी वीडियो का थंबनेल और दूसरा होता है आपकी वीडियो का टाइटल। आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी, जब भी आप अपनी YouTube video को अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन जब आपके सब्सक्राइबर्स को मिलता है तो उनके जो नोटिफिकेशन आता है उसमें आपका थंबनेल और टाइटल ही उनको दिखाई देता है। ऐसे ही यूट्यूब भी जब आपकी वीडियो को सर्च में भेजता है तो वहाँ पे भी लोगों को आपका टाइटल और थंबनेल ही दिखाई देता है। अगर आपका टाइटल और थंबनेल एकदम कैची है, एकदम ऐसा बनाया हुआ है कि लोग उस पर क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाएँ, तो आपकी वीडियो तुरंत ही वायरल हो जाती है, उस पर भर भर के व्यूज़ आने लग जाते हैं। और अगर आपकी कोई वीडियो वायरल हुई है पहले कभी तो आप उसमें जाके भी चेक कर सकते हैं। उसके एनालिटिक्स में आपको इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट आप जाके चेक कीजिएगा, उसमें वो दस से ज़्यादा होगा।
इंप्रेशन क्लिक रूट जितना 10 से ऊपर होगा, जितना ज़्यादा होगा, उसका मतलब है कि लोग आपकी वीडियो को उतना ज़्यादा देखना पसंद कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि आपको 24 घंटे बाद अपनी वीडियो में ऐसा क्या करना चाहिए जिससे सच में आपकी वीडियो वायरल होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी आप अपनी वीडियो अपलोड करते हैं उसके 24 घंटे बाद आपको जाके अपना इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट ज़रूर चेक करना चाहिए। अगर वो 10 से कम आ रहा है, 5 6 3 4 इतना आ रहा है, तो आपको उसमें उसका थंबनेल चेंज करने की ज़रूरत है। और अगर आपका ऐसा लगता है कि उसका टाइटल भी मैंने कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रखा, अब मैं कुछ नया टाइटल उसमें रख सकता हूँ, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा, तो आप उसका टाइटल भी ज़रूर चेंज करें। और अगर आपका इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट 10 से ज़्यादा है फिर तो आपको उस वीडियो में कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उस वीडियो पे व्यूज़ आ रहे होंगे, ऑटोमेटिक ही आएंगे। अगर उसका इंप्रेशन क्लिक थ्रू रेट ज़्यादा है, मतलब उसे लोग देखना पसंद कर रहे हैं, आपका टाइटल, आपका थंबनेल बिल्कुल अच्छा बनाया हुआ है आपने, उसमें कुछ भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, तो वो वीडियो तो आपकी ऑटोमेटिक ही वायरल हो जाएगी। लेकिन अगर कम है तो आपको उसका टाइटल और थंबनेल ज़रूर चेंज करके देखना चाहिए, इससे आपके व्यूज़ बढ़ने में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से अपनी यूट्यूब वीडियो के व्यूज़ को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.